नमस्कार, मैं हूं नीलू। तो क्या जुमे की जो आज नमाज है वो israel के लिए भारी पड़ने वाली है? आज khamenei ने जुमे की नमाज अदा करवाई और सबसे बड़ी बात है जनाजा जो nasrallah का आज निकला उसकी नमाज भी आज khamenei ने करवाई है। जब भी khamenei ने इस तरह की नमाज अपने कमांडरों के लिए करवाई वो दिन भारी पड़ा है सामने वाले देश के लिए, चाहे वो कुछ साल पहले यानी 2020 का मामला हो या फिर आज हो। khamenei की ये नमाज अब आने वाले समय में ईरान के लोगों के लिए, अपने कमांडरों के लिए एक मैसेज का काम करेगी। बातचीत करने के लिए मयंक मेरे साथ जुड़ गए हैं। मयंक, आज khamenei नमाज उन्होंने अदा करवाई है।
देखिए, पूरी दुनिया की नज़र इस इवेंट पे है जो कि आप बता रहे हैं। असल में khamenei ने जुम्मे की नमाज़ जो अदा करवाई है, इसके द्वारा एक मैसेज दिया जा रहा है पूरे अरब वर्ल्ड को कि आगे अब ईरान का कदम क्या होगा। देखिए, आप जिस बात का जिक्र कर रही हैं वो करीब चार साल दस महीने बाद khamenei जो है वो उन्होंने इस तरह से जुम्मे की नमाज अदा करवाई है। इसके पहले जो है 2020 में आईआरजीसी के जो कमांडर थे कासिम सुलेमानी, इनकी नमाज जनाजा भी जो है वो khamenei ने अदा करवाई थी। और उसके बाद ही देखिए, इसके फ़ौरन बाद ईरान की तरफ से सीरिया में अमेरिका के दो बेसिस पे मिसाइल अटैक किए गए थे।
और बड़ा अटैक था।
तो हाँ, और वो बड़ा हमला था। तो देखिए, उसके उसी से इसे जोड़कर जो सोशल मीडिया में और कुछ एक्सपर्ट्स जो चर्चा कर रहे हैं वो इसीलिए इसको उससे जोड़ के देखा जा रहा है कि क्या पिछली बार जब कासिम सुलेमानी की नमाज जनाजा उन्होंने अदा करवाई थी, उसके बाद अब nasrallah की के लिए जो नमाज जनाजा जो है वो उनके नेतृत्व में एक प्रकार से हुई है, तो इसके बाद क्या ईरान का अगला कोई बड़ा कदम आज khamenei की तरफ से साफ किया जाएगा, या आज की रात क्या फिर हमको कुछ वैसा देखने को मिल सकता है जो दो दिन पहले हमने देखा israel पे जिस तरह से जो है मिसाइलों की एकदम बरसात हो गई थी। देखिए, ये आ, इस बारे में इस तरह से आखिर चर्चाएं क्यों हैं सोशल मीडिया पे कि आज की रात कुछ बड़ा हो सकता है, हम इसकी वजह बताते हैं आपको। देखिए, ईरान की तरफ से जब अभी ये फतेह वन मिसाइल्स फायर की गई israel के ऊपर, उसके बाद ईरान की तरफ से कहा गया था कि देखिए, अगर किसी भी तरह से अब israel पलटवार करता है या israel की तरफ से हमले जारी रहते हैं तो उसका फिर से जवाब दिया जाएगा। देखिए, बीती रात को एक बार फिर israel ने बेरूत पर ज़बरदस्त एयर स्ट्राइक की है और इस एयर स्ट्राइक में दो बड़े कमांडर्स जो हैं, बड़े नेता जो है वो हिजबुल्लाह के मारे गए हैं। इसमें हाशिम साफिद्दीन भी हैं जो कि nasrallah के उत्तराधिकारी थे। ये बताया जा रहा था कि nasrallah के बाद जो है एक प्रकार से पूरी कमांड उन्हीं के हाथ में थी और हाशिम साफिद्दीन ही जो है वो अब हिजबुल्लाह को लीड करेंगे।
और देखिए, अभी तक तो उन्होंने सही तरीके से अपना कामकाज भी नहीं देखा था। उससे पहले बताया जा रहा है जहां पर मीटिंग हो रही थी इनकी, उस बंकर में उन्होंने मतलब इजरायली सेना ने वार किया और इसके बाद उनकी मौत हो गई है। तो ये कहा जा सकता है कि इजरायली सेना ईरान के कहने के बावजूद कि आप हमला नहीं करिए, इसके बावजूद भी वो पूरा पूरी तरह से लगातार एक्टिव मोड पर है और हमले पर हमले किए जा रहा है।
बिल्कुल, देखिए, ये हाशिम सफ़ीदीन की एक मौत हुई है और इसके अलावा यूसुफ अनीसी जो है, यूसुफ अनीसी हिजबुल्लाह के जो है वो ब्रेन कहे जाते थे और ये इनका जो हिजबुल्लाह के जितने हथियार हैं और इनके जो टेक्निकल एक्सपोर्ट हैं, एक्सपर्ट जो थे वो यूनिस यूसुफ अनीसी को माना जाता था। कहा जाता था कि ये खुद जो है इंजीनियर थे और जो हिजबुल्लाह के लिए वेपन्स कहाँ से आएंगे, कौन से वेपन्स का इस्तेमाल करना है, इसकी पूरी जानकारी जो है वो यूसुफ अनीसी के पास हुआ करती थी। तो देखिए ये पिछले 24 घंटे में ये दो बड़े लीडर्स को हिजबुल्लाह के जो है वो israel ने एयर स्ट्राइक में मार दिया है, जिसके बाद एक बार फिर हालात वैसे ही आके खड़े हो गए हैं जैसे nasrallah पे अटैक के बाद हुए थे। इन दोनों कमांडर्स की मौत के बाद एक बार फिर बड़ा गुस्सा है जो कि ईरान में भी देखा जा रहा है, लेबनान में भी देखा जा रहा है। और इसी बीच जो है israel आईडीएफ ने जबरदस्त स्ट्राइक जो है वो बेरूत में और दक्षिणी लेबनान के कई इलाकों पर जारी की हुई है।
हम्म
तो आ, ऐसा लगता है कि अगले 24 घंटे और खासकर आज की रात जो है वो ऐसा सोशल मीडिया में चर्चाएं हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आज की रात एक बार फिर कुछ बड़ा होने वाला।
हम्म हम्म जिस तरह से ईरान ने हमला किया मयंक, हमने देखा कि उसके बाद लग रहा था कि israel तुरंत हमला करेगा, लेकिन अभी भी लेबनान में israel के हमले चल रहे हैं। ईरान की धमकी के बावजूद कई हिजबुल्लाह के कमांडर मारे गए हैं। तो ऐसे में ये कहा जा रहा है कि अब बहुत लंबा वक्त हो गया है, israel लाख मना करने के ऊपर अमेरिका को भी हमने देखा, उन्होंने कहा कि देखो आप इस तरह के हमले नहीं, अब यहां से थोड़ा सा आपको रुकना होगा। ईरान ने भी कहा है कि देखिए अगर हमला करेंगे तो हमला होगा, लेकिन इसके बावजूद हमले israel की तरफ से नहीं रुक रहे हैं। तो क्या हम ये मान के चले कि आज या कल में israel की तरफ से बड़ा हमला, और वो भी सबसे बड़ी बात है कि कई ऐसे टारगेट किए गए हैं ईरान के बड़े बड़े, खासतौर पर एयरबेस हो या परमाणु जहां पर इस वक्त संयंत्र उनके चल रहे हैं, जहां पर एक्सपेरिमेंट हो रहे हैं, उन सबको टारगेट किया जाए। क्या इसके लिए पूरी तरह से प्लानिंग कर ली गई है कि पहले हिजबुल्लाह को पूरी तरह से मारे, लेबनान के अंदर दाखिल हो और दूसरी तरफ से लगातार एयर स्ट्राइक?
देखिए अभी तक israel ने जब ईरान ने हमले किए थे उसके बाद israel की तरफ से कहा गया था, आईडीएफ की तरफ से कहा गया था कि जगह भी हम तय करेंगे और वक्त भी हम तय करेंगे कि ईरान को कब जवाब देना है। तो अब देखिए एक बात तो तय है कि israel जो है वो ईरान को उसकी कार्रवाई का जवाब देगा, ये बात तो बिल्कुल तय है। अब सवाल यह है कि उसका स्केल क्या होगा, वो कितना बड़ा होगा। देखिए जो बाइडन ने कल एक बयान दिया है, उस उन्होंने कहा है कि मध्य पूर्व में पूर्ण युद्ध से बचा जा सकता है, मुझे नहीं लगता कि कोई पूर्ण युद्ध होने जा रहा है, मुझे लगता है कि हम इसे टाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे israel का अगला निशाना ईरान में है।
लेकिन वो किस बेसिस पर बोल रहे हैं?
देखिए
अगर अमेरिका या बाइडेन बोल रहे हैं तो किस बेसिस पर? क्योंकि उनकी बात तो israel मानता दिखाई दे रहा है, दे नहीं रहा है, लगातार हमले हो रहे हैं।
देख देखिए इस आप ठीक कह रहे हो, israel की तरफ से अब जो भी हमला होगा वो आ, किस स्केल का होगा वो ये बात तय कर देगा क्या क्या मिडिल ईस्ट में एक बार फिर खाड़ी जैसा कोई बड़ा युद्ध होने जा रहा है। देखिए ईरान की ऑयल रिफाइनरीज निशाने पर है, जो न्यूक्लियर प्लांट्स हैं वो निशाने पर हैं।
हम्म
तो अब सवाल ये है कि देखिए बाइडन की तरफ से ये भी कहा गया है कि हम बिल्कुल सपोर्ट नहीं करेंगे इस बात का कि, कि न्यूक्लियर प्लांट्स पे या रिएक्टर्स जो हैं ईरान के उस पर किसी तरह का हमला हो, क्योंकि अगर ऐसा कुछ होता है तो वो चेन रिएक्शन हो सकता है और बड़ा रेडिएशन हो सकता है और इसमें बड़ा एक वॉर छिड़ सकता है। तो देखिए इस पूरे इलाके में इस वॉर के जो परिणाम होंगे ये अमेरिका भी अच्छी तरह से समझता है, रशिया भी अच्छी तरह से समझता है, रूस भी इसको अच्छी तरह से समझ रहा है। और पूरे मिडिल ईस्ट में एक बड़े वॉर का मतलब है पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था को बड़ा आघात होगा ये। तो इसलिए देखिए israel की तरफ से जो एक प्रकार से कुछ टाइम वक्त लिया जा रहा है ईरान को जवाब देने में, ये एक स्ट्रेटेजिक तैयारी है। इसको आप ये नहीं कह सकते कि देर हो रही है, है ना। ईरान israel की तरफ से जो अपनी प्लानिंग की गई है, Netanyahu ने एक बड़ी बैठक की है और बताया जाता है कि israel ने अपनी तरफ से अपना प्लान तैयार कर लिया है। बस
ठीक है, लेकिन मयंक यहाँ पर एक सवाल और उठता है कि देखिए israel ने अपना प्लान तैयार कर लिया, ईरान ने कह दिया है कि अगर उधर से मिसाइल्स के हमले होंगे तो हम भी यहाँ से लगातार उसका जवाब देंगे। लेकिन दूसरी तरफ अगर अमेरिका और रूस की बात की जाए, अमेरिका में इस वक्त इलेक्शन होने वाले हैं, बहुत कम वक्त इसमें रह गया है। अमेरिका जरूर कह रहा है कि वो israel के साथ है, रूस भी कह रहा है कि वो ईरान के साथ है, लेकिन रूस पहले से एक युद्ध झेल रहा है। दूसरी तरफ अगर अमेरिका की बात की जाए, क्या उसके लिए पिछला इतिहास जिस तरीके का रहा है, तो क्या आपको लगता है कि ये ये युद्ध जिस तरह से यूक्रेन और रूस का युद्ध अभी लंबा चल रहा है, क्या ये भी युद्ध लंबा चलेगा? जितने बड़े देश हैं वो पीछे से शह तो देंगे लेकिन आगे फ्रंट पर नहीं खेलेंगे।
ये आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो। इसी से जुड़ी मैं आपको एक खबर बताता हूँ कि पांच खाड़ी देश ऐसे हैं जिन्होंने दोहा में एक बैठक हुई, इसमें सऊदी अरब, कतर, यूएई, बहरीन और कुवैत, इन्होंने तटस्थता का ऐलान कर दिया है।
बिल्कुल।
इन्होंने कहा है कि अगर युद्ध होता है उसमें हमारी कोई भूमिका नहीं होगी और ना ही हम अपने एयर बेसिस का इस्तेमाल होने देंगे। तो देखिए ये एक जो हालात हैं israel और ईरान के बीच इस समय, इसको लेके हर मुल्क ये भी समझ रहा है कि यहाँ पे अगर एक बड़ा वॉर छिड़ता है तो उसके परिणाम कितने गंभीर हो सकते हैं, ना सिर्फ अर्थव्यवस्था के लिए, ऑयल सप्लाई जो है चेन पूरी वो प्रभावित हो सकती है पूरी दुनिया की, तो इसके परिणाम जो है बहुत भीषण होंगे।
ठीक है।
इसीलिए देखिए चाहे अमेरिका हो, हर बयान बड़े आ, सोच समझ के दिए जा रहे हैं। israel की तरफ से भी जो है अभी तुरंत फॉरेन स्ट्राइक नहीं हुई है। देखिए israel अभी ऑलरेडी लेबनान में ग्राउंड ऑपरेशन में उलझा हुआ है। लेबनान में ग्राउंड ऑपरेशन आसान नहीं है israel के लिए।
देख लिए, हमास देख लीजिए, हिजबुल्लाह देख ली, देख लीजिए, अब ईरान के साथ भी वो आमने सामने की टक्कर में है। ऐसे में israel की मजबूती पर सवाल, क्योंकि नुकसान israel को भी हो रहा है, उसकी अर्थव्यवस्था से लेकर बाकी चीजें चरमरा गई हैं, उन सबको ध्यान में रखते हुए अब युद्ध धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है और एक बड़े स्केल्स पर दिखाई दे रहा है।
शायद यही वजह है कि अभी तक ईरान israel जो है वो लेबनान पे ही स्ट्राइक तक सीमित है। अभी वो शायद हो सकता है कि आ, कुछ दिन हमें और इंतज़ार करना पड़े। देखिए सात अक्टूबर करीब आ रही है। सात अक्टूबर पिछले साल की वही तारीख है जब israel पर हमास की तरफ से लड़ाकों ने बड़ा हमला किया था। तो देखिए, कुछ एक्सपर्ट्स का तो ये भी कहना है कि हो सकता है सात अक्टूबर जो है वो एक सिंबॉलिक डेट है जिस दिन israel की तरफ से कोई बड़ी कार्रवाई हो सकती है। तो अब कई सारे स्पेकुलेशंस हैं इस समय, लेकिन आने वाले कुछ दिन जो हैं वो बड़े गंभीर हो सकते हैं इस पूरे इलाके के लिए। क्या कुछ होने वाला है इस पे पूरी दुनिया की नजरें टिकी हुई है।
बिल्कुल, देखिए एक तरफ khamenei नमाज अदा करवा रहे हैं, खूनी शुक्रवार, बहुत सारे लोग तो ये भी कह रहे हैं कि खूनी शुक्रवार है, आज कुछ हो सकता है, लेकिन इंतजार इस बात का है कि पहल किसकी तरफ से होगी, बड़ा हमला किसकी तरफ से होगा, क्या israel बड़ा हमला करेगा या फिर ईरान इसका जवाब, जिस तरह से लगातार उसके कमांडर मारे जा रहे हैं हिजबुल्लाह के, उसको लेकर किसी तरह का जवाब देगा। इस खबर पर लगातार हमारी नजर बनी रहेगी, आप बने रहिए हमारे साथ।